हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं Central University of South Bihar के एडमिशन प्रोसेस के बारे में बात करने वाले हैं। इसके बारे में eligibility criteria ये सब मैंने आपको पहले ही अपडेट कर दिया था। अब आपको पता है कि cuet के एग्ज़ाम हो रहे हैं, ठीक है। फेज़ वन के एग्ज़ाम्स हो गए हैं, फ़ेज़ टू के एग्ज़ाम्स अब हो रहे हैं। फ़ेज़ टू के एग्ज़ाम्स भी ट्वेंटी अगस्त तक कंप्लीट हो जाएंगे। अब बात आती है कि उसके बाद आपको क्या प्रोसेस फॉलो करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, जब आपका cuet का स्कोर कार्ड आ जाएगा उसके बाद आपको जिस भी यूनिवर्सिटीज़ का आपका टारगेट है, हम यहाँ पे बात कर रहे हैं Central University of South Bihar, तो आपको जो है C U S B Central Universities of South Bihar का भी जो है काउंसलिंग का फॉर्म भरना पड़ेगा। अगर आप काउंसलिंग का फॉर्म नहीं भरेंगे तो आप इस यूनिवर्सिटीज़ के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। ध्यान रखना, सिर्फ इस यूनिवर्सिटी के लिए ही नहीं, आप अदर यूनिवर्सिटीज़ के लिए भी एलिजिबल नहीं होंगे। अगर आप जिस यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेना चाहते हैं आपको उस यूनिवर्सिटीज़ का एडमिशन फॉर्म फिल करना पड़ेगा। पहली चीज़ ये आपको ध्यान रखनी है। अब एडमिशन फॉर्म फिल करेंगे तो यस, उसके लिए आपको चार्जेस भी लगेंगे। जहाँ तक है फ़ीस का अगर हम बात करें, फ़ीस के चार्जेस आपको 200 से 500 रुपीज़ जो है आपकी काउंसलिंग फ़ीस के जो है चार्जेस लगने वाले हैं, ठीक है। ये कम भी हो सकते हैं, ये ज़्यादा भी हो सकते हैं, मैं आपको एक अंदाज़ा बता रहा हूँ, ठीक है। अब देखिए आपको उसके बाद क्या करना है, जैसे मान लीजिए आपने B A B Ed course के लिए अप्लाई किया तो उसके लिए आपको eligibility criteria चेक कर लेना है। जैसे सेक्शन वन ए में लैंग्वेज टेस्ट इंग्लिश कंपलसरी है, तो यहाँ पे आपके पास इंग्लिश होनी जरूरी है। डोमेन में teaching aptitudes plus history plus geo plus political plus eco for arts science commerce streams और जनरल टेस्ट कंपलसरी। तो यानी आपके सारे टेस्ट का eligibility criteria जब आप फुलफिल कर रहे हो, आपने ये सारे टेस्ट जो है cuet के एग्ज़ाम में दिए होने चाहिए, तभी आप इस यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई कीजिएगा। अदरवाइज़ आप जो फॉर्म्स की फ़ीस भरेंगे उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि आप काउंसलिंग में एलिजिबल नहीं हो पाएंगे। तो ऐसे ही देखिए, अगर मान लीजिए कोई और कोर्स है बी एस सी बी एड, तो यहाँ पे लैंग्वेज टेस्ट हो गया, टीचिंग एप्टीट्यूड हो गया, ये साइंस स्ट्रीम वाले बच्चों के लिए होगा कि आपके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी या फिर मैथमेटिक्स या फिर पीसीबी या फिर पीसीएम होना ज़रूरी है, और जनरल टेस्ट भी कंपलसरी। तो आपको सारा eligibility criteria फुलफिल करना है, तभी आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है। तो अच्छे से आपको eligibility criteria चेक कर लेना है। इसका पीडीएफ जो है हमारे टेलीग्राम पेज पे आपको मिल जाएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। बाकी और कुछ भी अपडेट आएगा आपको चैनल पे वीडियो बना के अपडेट कर दिया जाएगा। फॉर्म कैसे फिल करना होगा, काउंसलिंग कैसे होगी, सारी चीज़ें आपको एक एक करके जो है बताया जाएगा। जैसे 2021 का अपडेट दिया गया था, 2021 में तो सी you set था, जो कि अब क्या हो गया है, cuet हो गया है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। काउंसलिंग फॉर्म भरना मत भूलिएगा, अदरवाइज आप एडमिशन्स के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। Thank you.